अपनी कला को देश के कोने कोने तक पहुंचाने के उद्देश्य को संजोते हुए राज़ानी शिमला के अतिहासी गेटी थेटर में वोमेन आर्टिस्ट द्वारा 14 अक्टूबर से 16 अक्टूबर तक तीन दिवस्य चली चित्रकला और मूर्ती प्रदर्शनी का शनिवार को समापन हो गया प्रदर्शनी में हिस्सा लेने पहुंची कोलकता की रश्मी दुगर्ण ने बताया कि उन्हें शिमला में बहुत अच्छा रिस्पॉंस मिला है लोगोंने उनके कारे को सराते हुए उनसे पेंटिंग भी खरी दी है जिसकी उन्हें बेहत खुशी है मैं रश्मी दुगरू, मैं कोलकता से हूँ, हमारी यहाँ पर वुमेंस की ग्रूप एग्जिबिशन आज और तीन दिन की त्री डेज एग्जिबिशन थी तो काफी अच्छा रिस्पॉंस मिला है हमें शिम्ला के क्राउट से, काफी बायर्स भी मिले हैं तो होप करते ही कि आगे भी हम जब भी एग्जिबिशन करें हमें ऐसा ही रिस्पॉंस मिलता रहे और इसमें अपना काम यहां के लोगों तक पहुचाना चाहते थी इसलिए हमने यहां पर एक्जिबिशन और्गनाइज करने का शिमला के लावा और कहां कहां लगाते हैं आप शिमला के लावा हमने अमरिसर में लगाई है पंजाब अमरिसर में धरमशाला में भी हमने अपनी एक्जिबिशन लगाई है पिछले पांच-छे सालों से हम हर साली साल में एक बार ट्राइ करते हैं कि हम इस जगह इंपर भी ऑर्गनाइज करें इस तरह के एक्जिबिशन जो स्टूडेंट आप से सीखने आते हैं तो उनको किस तरह का प्लेट फॉर्म का है सर एक्चुली इस लाइन में कोई कांसलिंग नहीं मिलती स्टूडेंट को तो उन्हें राइड वे टू राइड केरियर वो गाइडेंस काफी अच्छे मिल जाती है यहां पर हमारे साथ काफ़ी senior artists भी हैं, उनसे उन्हें काफ़ी अच्छी guidance मिलती है, they can pursue their career in this field also.